Subscribe to my channel for more amazing content.
Hello guys, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, लैपटॉप मार्केट का हार्डवेयर अपग्रेड देखा जाए तो काफी लंबे समय से मैं कहूँगा थोड़ा बहुत सैचुरेशन पॉइंट पे चल रहा है। द रीजन बीइंग इज आप खुद ही देख लीजिए। एक एग्जांपल के तौर पे बात कर लेते हैं। मान के चलिए दोस्तों, स्क्रीन जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है एक लैपटॉप का। ओलेड डिस्प्ले पहले इक्का दुक्का लैपटॉप में आती थी तो एक्सक्लूसिव होती थी, लेकिन आजकल आप लोग देखेंगे कि ओलेड स्क्रीन के हर एक मॉडल में जो है आपको एक ना एक वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे। उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे हाई रिफ्रेश रेट स्क्रीन्स का भी केस है। आजकल वो भी जो है आप लोगों को हर दूसरे तीसरे मॉडल में देखने को मिल जाती है with sixteen is to ten aspect ratio. Sound system जो है पहले विंडोज लैपटॉप में काफी ज्यादा खराब होता था, लेकिन उसमें भी आप लोग देखेंगे कि इंप्रूवमेंट जो है आप लोगों को काफी अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सिमिलरली अगर मैं मेटालिक लैपटॉप्स की बात करूं तो पहले उतने नहीं होते थे, लेकिन आजकल आप लोग देखेंगे कि मेटालिक अल्ट्राबुक्स जो है काफी ज्यादा मार्केट में आ गई है। इवन आप जो है उन्हें बजट प्राइस पॉइंट पे भी खरीद सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि एक टाइम पे जो है एक नया हार्डवेयर जब लॉन्च होता है, फिर उसके बाद वो जो है पास ऑन होता है काफी सारे लैपटॉप्स को, तब उतना ज्यादा जो है वो एक्सक्लूसिव नहीं बचता है। The same thing is gonna happen with the storage case. मुझे याद है कि आज से लगभग 4-5 साल पहले जब जो है PCIe Gen 4 storage आई थी, तब जो है काफी चुनिंदा लैपटॉप्स में जो है इनको दिया हुआ जाता था और उनकी प्राइसिंग जो है काफी ज्यादा हाई हुआ करती थी। लेकिन वक्त के साथ आजकल आप लोग देखेंगे दोस्तों कि हर दूसरे तीसरे लैपटॉप जिसमें आप थोड़ा ढंग का प्राइस पॉइंट पे करते हैं, वहां पे आप लोगों को N V M E Gen five, Gen 4 PCI का जो है स्टोरेज देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। तो कुल मिला के यहाँ पे बोलने का इतना ही मतलब है कि वक्त के साथ जो है चीजें काफी ज्यादा नॉर्मलाइज हो जाती है। आज का जो मुद्दा हमारा यहाँ पे होने वाला है दोस्तों, that is regarding the storage, because market में आ चुका है NVMe PCIe Gen 5 storage के साथ में लॉन्च होने वाला लैपटॉप। जी हाँ, आप लोगों ने देखा होगा कुछ समय पहले जो है गीगाबाइट की तरफ से एरोरस जेन 5 जो है एक लैपटॉप था, जहां पे आप लोगों को जो है PCIe Gen 5 storage मिलता था। लेकिन दोस्तों उस लैपटॉप के साथ में प्रॉब्लम ये थी कि उसके इंडिया में जो है अवेलेबिलिटी अभी तक एज ऑफ नहीं है। और जहां तक मैं बात करूं गीगाबाइट की, इंडिया में उनका ज्यादा उतना अच्छा खासा प्रेजेंस नहीं है। वो लॉन्च करते हैं तो उनके जो है कुछ बजट मॉडल्स लॉन्च करते हैं और प्राइसिंग जो होती है उनकी उतनी ज्यादा जो है मुझे डाइजेस्टेबल यहाँ पे नहीं लगी। लेकिन हाँ, एमएसआई एक ऐसी कंपनी है जिनके हर मॉडल जो है इंडिया में आप लोगों को लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएंगे, चाहे वो सुपर डुपर कॉस्टली ही क्यों ना हो, वो जो है पूरे के पूरे मॉडल इंडिया में लॉन्च करते हैं। एक उनका मॉडल है दोस्तों एमएसआई का Raider GE78 HX, जहां पे आप लोगों को PCIe Gen 5 का स्टोरेज जहां पे देखने को मिल जाएगा। और इतना ही नहीं, यहाँ पे प्रॉमिस किया जाता है कि रीडिंग जो स्पीड्स हैं आप लोगों को 15 जीबीपीएस तक देखने को मिल जाएगी, which is really really insane. Now most of the time दोस्तों यहाँ पे जो है रीडिंग स्पीड्स को ही जो है दिखाया जाता है, राइटिंग स्पीड्स को छुपाया जाता है, लेकिन फिर भी दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोगों को एश्योरेंस देता हूँ कि राइटिंग स्पीड थियोरेटिकली देखा जाए तो आप लोगों को जो है लगभग 11 से 12 जीबीपीएस की जो है ऊपर देखने को यहाँ पर मिल जाएगी। तो अगला नेक्स्ट बूम जो है गेमिंग लैपटॉप के केस में आप लोगों ने देखा होगा, डिस्प्ले हो गई, बैटरी हो गई, ठीक है, प्रोसेसर हो गया, जीपीयू होगा, लेकिन अब जो है रैम भी हो गई, DDR5 रैम आ गई है, लेकिन अब जो है यहाँ पे आप लोगों को स्टोरेज के केस में यहाँ पे बूम देखने को मिल जाएगा। इस लैपटॉप की सबसे खास बात मैं आप लोगों को बता देता हूँ फ्रेंड्स कि 17 इंच का जो है आप लोगों को यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल रहा है with all the latest top end Intel processor. लेकिन यहाँ पे जब मैं बात करूँ ग्राफिक कार्ड की ना, तो आप लोगों को मिलता है RTX 4090 मिलता है, 4080 मिलता है और 4070 मिलता है। एंड गेस व्हाट गाइस, यहाँ पे आप लोगों को RTX 4070 वाले जो ग्राफिक कार्ड वाला मॉडल है उसमें भी PCIe Gen 5 storage देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड एक और चीज यहाँ पे इस लैपटॉप की सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगी दोस्तों कि सारे ग्राफिक कार्ड जो है उनके फुल फैट टीजीपी वैल्यू पे जो है यहाँ पे चल रहे हैं। तो RTX 4070 जो है आप लोगों को 140 वॉट का देखने को मिलेगा, वेरास 4080 और 4090 जो है आप लोगों को 175 वॉट पे जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएँगे। नाउ एक चीज यहाँ पे आती है कि क्या दूसरी कंपनीज के लैपटॉप भी जो है इसी साल लॉन्च हो जाएँगे with same NVMe PCIe Gen 5 storage? तो इसका आंसर है दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली नहीं। The reason being is CES एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है जो कि अर्ली जनवरी को आपको जो है लॉन्च होते, ऑर्गेनाइज होते हुए देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे कंपनीज जो है अपने सारे लैपटॉप दिखाती हैं और वहाँ पे मैंने एक ऐसा कोई भी लैपटॉप नहीं देखा दोस्तों जहाँ पे PCIe Gen 5 का जो है जिक्र किया हुआ हो। तो मोस्ट लाइकली ये वाले लैपटॉप जो है आप लोगों को मेन मार्केट फ्लो में जो है नेक्स्ट ईयर ही जो है देखने को मिल जाएँगे, जहाँ पे इस स्टोरेज को यूज करने की जो है कंपनी कुछ और एक्स्ट्रा चार्ज जो है आप लोगों पे करेगी। और इस स्टोरेज को मार्केट में बिल्कुल नॉर्मलाइज होने तक, that means I am talking about कि एकदम आप लोगों के जो है नॉर्मल यूटिलिटी पर्पस लैपटॉप आते हैं ना, वहाँ तक पहुँचने पहुँचने में जो है मोस्टली दोस्तों अगले साल का जो है मान के चलिए थर्ड क्वार्टर तक जो है यहाँ पर लग जाएगा। आपका क्या मानना है इस लैपटॉप के बारे में, मुझे जो है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में। एनीवे गाइस, वीडियो से अगर आपको वैल्यू मिली होगी then do consider liking, sharing and subscribing.